सुलेमान के श्रेष्ठ गीत अध्याय 5। सुलेमान के श्रेष्ठ गीत अध्याय 5। हे मेरी बहन, हे मेरी दुल्हन, मैं अपनी बारी में आया हूँ। मैंने अपना गंधरस और बलसान चुन लिया। मैंने मधु समेत छत्ता खा लिया। मैंने दूध और दाखमधु पी लिया। हे मित्रों, तुम भी खाओ। हे प्यारो, पियो, मनमाना पियो। मैं सोती हूँ, परंतु मेरा मन जागता है। मेरे प्रेमी का शब्द है जो खटखटाता है और कहता है, हे मेरी बहन, हे मेरी प्रिया, हे मेरी कबूतरी, हे मेरी निर्मल, मेरे लिए द्वार खोल, क्योंकि मेरा सिर होश से भरा है और मेरी लटें रात में गिरी हुई बूंदों से भीगी है। मैं अपना वस्त्र उतार चुका, मैं क्यों उसे फिर पहनूं? मैं तो अपने पांव धो चुकी, अब उसको क्यों मैला करूं? मेरे प्रेमी ने अपना हाथ कवाड़ के छेद से भीतर डाल दिया, तब मेरा हृदय उसके लिए व्याकुल होने लगा। मैं अपने प्रेमी के लिए द्वार खोलने को उठी और मेरे हाथों से गंधरस टपका और मेरी अंगुलियों पर से टपकता हुआ गंधरस बिंडे की मूठों पर पड़ा। मैंने अपने प्रेमी के लिए द्वार तो खोला था, परंतु मेरा प्रेमी मुड़कर चला गया था। जब वह बोल रहा था तब मेरा प्राण व्याकुल हो गया। मैंने उसको ढूंढा परंतु न पाया। मैंने उसको पुकारा परंतु उसने कुछ उत्तर न दिया। पहरे वाले जो नगर में घूमते हैं मुझे मिले। उन्होंने मुझे मारा और घायल किया। शहर पनाह के पहरुओं ने मेरी चद्दर मुझसे छीन ली। हे यरूशलेम की पुत्रियों, मैं तुमको शपथ धराकर कहती हूँ कि यदि मेरा प्रेमी तुमको मिल जाए तो उससे कह देना कि मैं प्रेम से विवश हूँ। हे स्त्रियों में परम सुंदरी, तेरा प्रेमी और प्रेमियों से किस बात में उत्तम है कि तू हमको ऐसी शपथ धराती है? मेरा प्रेमी गोरा और लाल सा है, वह 10,000 में उत्तम है। उसका सिर चोखा कुंदन है, उसकी लटकती हुई लटे कौवों की नाई काली है। उसकी आंखें उन कबूतरों के समान है जो दूध में नहाकर नदी के किनारे अपने झुंड में एक कतार में बैठे हुए हो। उसके गाल फूलों की फुलवारी और बालसन की उभरी हुई कियारिया है। उसके होठ सोसन फूल है जिससे पिघला हुआ गंधरस टपकता है। उसके हाथ फिरोजा जड़े हुए सोने के किवाड़ है। उसका पेट नीलम के फूलों से जड़े हुए हाथीदांत का काम है। उसका मुख कुंदन पायों पर बैठाए हुए संगमरमर के खंबे है। वह देखने में लबानोन और सुंदरता में देवदार के वृक्षों के समान मनोहर है। उसका मुख अति मधुर है, हाँ, वह सर्वांग परम सुंदर है। हे यरूशलेम की पुत्रियों, यह है मेरा प्रेमी।